Hello guys, welcome back to M S TradeBrains. Reliance Industries Limited Bharat की नंबर वन कंपनी, जिनका क्वार्टर टू का रिजल्ट आ चुका है, आज हम उनको एनालाइज करेंगे। सो let's start. तो यहाँ पर मैं आपको इकोनॉमिक्स टाइम की वेबसाइट पे लेके आया हूँ। So Reliance Industries today reported 43% year on year rise in consolidated net profit of rupees 13,680 crore for quarter ended September, which was above analyst expectations. Year on year की बात करें मतलब हम कंपैरिजन कर रहे हैं सितंबर 2021 की सितंबर 2020। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने RELIANCE इंडस्ट्री का क्वार्टर टू के रिजल्ट की एक पीडीएफ कॉपी डाउनलोड करके रखी है, जिसकी डेट आप देख सकते हैं ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर 2021। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं राइट हैंड साइड में ये पीडीएफ तकरीबन 51 पेजेस की है। इतना समय तो नहीं है हमारे पास कि हम पूरा पढ़ें, सो हम ब्रीफली इंफॉर्मेशन लेंगे। तो यहाँ पर जो सितंबर 2020 का जो ग्रोस रेवेन्यू है वो है 21,708 और सितंबर 2021 का जो ग्रोस रेवेन्यू है वो है 23,222। अगर हम E B I T D A की बात करें, मतलब earning before interest tax depreciation and amortisation, तो सितंबर 2020 में 7971 और सितंबर 2021 में 9294। और ये सारे फिगर्स जो है वो क्रोर्स में है। और अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो सितंबर 2020 में 3019 करोड़ और सितंबर 2021 में 3728 करोड़, तो एक बढ़िया जंप है। यहाँ पर अगर हम बात करें कंसोलिडेटेड reliance रिटेल के बारे में, तो इसका जो सितंबर 2021 का ग्रोस रेवेन्यू है वो है 41,100 करोड़ और जो सितंबर 2021 का जो ग्रोस रेवेन्यू है वो 45,426 करोड़। अगर हम परसेंटेज में बात करें तो ऑलमोस्ट 10.5% का जंप है। अगर हम E B I T D A की बात करें तो 2006 से बढ़कर 2930 करोड़। अगर हम कंसोलिडेटेड ऑयल टू केमिकल्स यानी कि ओ टू सी, मतलब हम यहाँ पे रिफाइनरीज की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर सितंबर 2021 में जो ग्रोस रेवेन्यू था वो है 76,184 करोड़ और बढ़ के वो सितंबर 2021 में हो चुका है one lakh twenty thousand four hundred and seventy five crore. एक massive jump, in percentage count करें तो 58% का जंप है। अगर हम E B I T D A की बात करें तो सितंबर 2021 में 8,841 करोड़ और सितंबर 2021 में 12,720 करोड़।
अगर हम यहाँ पे कंसोलिडेटेड ऑयल एंड गैस की बात करें, मतलब इसका जो बिजनेस है एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन, इसका मतलब reliance जहाँ से एक्सप्लोर, एक्सप्लोर मीन्स जहाँ से वो ऑयल एंड गैस निकालता है और फर्दर उसको प्रोडक्शन में प्रोवाइड करता है। अगर इस सेगमेंट के रेवेन्यू की बात करें तो सितंबर 2020 में 355 करोड़ और सितंबर 2021 में 1644 करोड़। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्लस की बात करें तो मैसिव जंप है 363% का। ईबीटा की बात करें तो लॉस में था ये सितंबर 2020 में 194 करोड़ का, वो कन्वर्ट हो चुका है प्रॉफिट में 1071 करोड़। तो ये एक बढ़िया रिकवरी है। अगर हम reliance के मीडिया बिजनेस की बात करें तो सितंबर 2020 में जो ग्रोस रेवेन्यू था वो है 1234 करोड़ और सितंबर 2021 में 1610 करोड़, ऑलमोस्ट 30.5% का जंप। अगर हम ई बी I T D A की बात करें तो सितंबर 2020 में 166 करोड़ और सितंबर 2021 में 253 करोड़, ऑलमोस्ट 52.4% का जंप। अगर हम कंसोलिडेटेड financial हाइलाइट्स की बात करें तो ये सभी बिजनेस जो हमने आगे अभी देखे उन सभी को मिला के जो ग्रोस रेवेन्यू है वो है सितंबर 2021 में one lakh twenty eight thousand three hundred and eighty five crore और सितंबर 2021 में one lakh ninety one thousand five hundred and thirty two crore. अगर परसेंटेज वाइज हम बात करें तो ऑलमोस्ट 49.2% का जंप। अगर हम ई बी I T D A की बात करें तो सितंबर 2020 में 23,299 करोड़ और सितंबर 2021 में 30,283 करोड़, ऑलमोस्ट 30% का जंप है। अगर हम प्रॉफिट फॉर द पीरियड यानी कि नेट प्रॉफिट की बात करें तो सितंबर 2020 में 10,602 करोड़ और सितंबर 2021 में 15,479 करोड़ यानी कि मैसिव जंप 46% का। अगर हम यहाँ पर profit for the day means इस क्वार्टर के पर डे की इनकम की बात करें RELIANCE INDUSTRIES की, तो वो निकल के आ रही है 172 crore per day. Just imagine, it's such a big amount. अगर हम इस जोन की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी कंसोलिडेशन होने के बाद reliance ने एक बढ़िया बाउंस बैक दिया था और वो तारीख है 3 सितंबर 2021। और फिर वापस से यहाँ से यहाँ कंसोलिडेशन होने के बाद यहाँ से वापस से एक ब्रेकआउट दिया था और फिर इसमें थोड़ी बिकवाली आई। यहाँ पर reliance ने ब्रेकआउट दिया, जो लेवल था वो था तेईस सौ पैंसठ रुपये। यहाँ पर हम 21 अक्टूबर की बात करें तो 21 अक्टूबर को reliance ने लो बनाया 2603 रुपये का।
और 22 अक्टूबर की बात करें तो 22 अक्टूबर को reliance ने लो बनाया दो छब्बीस सौ ग्यारह रुपये का। तो ये एक लेवल पर reliance सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम reliance के मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो वो है seventeen lakh forty seven thousand seven hundred and one crore, such a massive big capital. एक साल के रिटर्न की बात करें तो twenty four point seven percent, fifty two week का high twenty seven fifty one, fifty two week का लो एटीन थर्टी और डिविडेंड यील्ड है zero point two seven percent. तो यहाँ पर हम टिकर टैप के ऊपर आए हैं। यहाँ पर अगर हम एंट्री पॉइंट देखें तो good because stock is not in overbought zone और there is no any red flag. अगर हम एनालिस्ट की राय देखें तो 63% एनालिस्ट इसमें बाइंग का रिकमेंडेशन कर रहे हैं। अगर हम करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो वो है छब्बीस सौ सत्ताईस रुपये। यहाँ से हम हायर साइड के ऊपर जो टारगेट निकल के आ रहा है वो है थ्री थाउजेंड एट रुपीज़। अगर हम मीडियन की बात करें तो वो है ट्वेंटी थ्री सिक्सटी सेवन। अगर हम लोअर साइड की बात करें तो एक हज़ार पाँच सौ अठहत्तर। मुझे नहीं लगता ये लुढ़कता हुआ पंद्रह सौ अठहत्तर पे आएगा। अगर ये इस प्राइस पे आता है तो ये मतलब आप इसमें जितना चाहे उतना माल उठा सकते हैं। अगर हम RELIANCE INDUSTRIES में होने वाले कारोबार की बात करें तो तकरीबन आज जो क्वांटिटी ट्रेड हुई है वो है fifty lakh eighty nine thousand hundred and seventy eight और जो डिलीवर्ड हुई है वो है twenty three lakh ninety eight thousand six hundred and seventy eight. अगर हम परसेंटेज में बात करें तो ऑलमोस्ट फोर्टी सेवन परसेंट की क्वांटिटी डिलीवर्ड हो चुकी है। अगर आपके पास होल्डिंग पड़ी है तो कंटिन्यू करना चाहिए और आप इसमें फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, पर थोड़ी सी गिरावट के लिए तैयार रहिएगा। मुझे नहीं लगता कि ये तेईस सौ पैंसठ के नीचे जाएगा। So hope you guys you enjoyed the video. Thank you for watching and please share and subscribe our channel. Thank you.